साइड में। साथियों, आज ये पांचवी क्लास है। इसमें से अधिकांश लोगों की जो समस्याएँ हैं मैथमेटिक्स को लेकर के, वो बहुत बड़ी हैं। और मैंने देखा जो कमेंट आते हैं जिस तरह के, आप चैनल पे चले जाइए PVRstudy, किसी भी basic_math के वीडियो में देख लीजिए, तो इनकी जो दुख दर्द है वो बहुत बड़ी है। आज चार क्लास में हम लोगों ने जो पढ़ लिया था उसके आगे पढ़ने वाले हैं। गुणनखंड पढ़ेंगे, जिसका दूसरा नाम अपवर्तक भी है और विभाजक भी इसी को कहा जाता है। इंग्लिश में साथियों इसको फैक्टर बोलते हैं, फैक्टर या डिवाइजर, ठीक है। आ, कुछ चीजें हैं जिनके एक से अधिक नाम हैं, कई नाम हैं। जैसे होता नहीं किसी का स्कूल का नाम पंकज है, घर एक नाम सोनू है, सब कहता है सोनुआ इधर आ सुन। अब पता चला स्कूल वाला कोनो लड़का आया साथी, तो वो पंकज पंकज तो जान रहा है, लेकिन सोनुआ बुलाया गया, उसको पता ही नहीं सोनू किसका नाम है, समझ रहे हो। तो वैसे क्या है, मैथमेटिक्स में भी कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनके एक से अधिक नाम है। जैसे गुणज, गुणज का दूसरा नाम अपवर्त है, ठीक है, और इसको इंग्लिश में मल्टीपल बोला जाता है। तो साथियों इनके बारे में हम डिटेल में अध्ययन करेंगे। एक चीज और ध्यान देना, गुणनखंड और अभाज्य गुणनखंड में अंतर होता है। ये बहुत छोटी सी बात है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर। हाँ, तो आप लोगों से एक निवेदन है कि आप लोग जल्दी से फटाफट साथियों इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, तुरंत शेयर कर दीजिए, निवेदन है आपसे, शेयर कर दीजिए जिससे कि हम लोग आगे बढ़ें, ठीक है। फटाफट शेयर करिए, सौ के प्लस बच्चे होने चाहिए। मैंने दो सौ टारगेट रखा था, लेकिन आप लोगों के लिए आधा कर दिया है। आप लोगों से विनम्र निवेदन है, टॉपिक हम शुरू करने चल रहे हैं, लेकिन आप सभी साथी अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में लगा दीजिए क्लास की लिंक को, अपने स्टेटस में लगा दीजिए, कुल शेयर कर दीजिए, ठीक है। अभी कुछ बच्चे जुड़ रहे हैं, सभी आ जाएं तो मैं तुरंत टॉपिक पे चलता हूं, बिल्कुल घबराना नहीं, थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए। रामदयाल जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, प्रियांशी यदुवंशी और सुमित जी भी जुड़ चुके हैं, Priya Kumari, Asita, army by PK, Gauri Shankar, Mohit, Manoj, Anjum, Akash Pandey, Dilip Kumar और बलवंत सिंह, अनूप, अतुल शर्मा, अनूप राजभर, उर्वशी वर्मा, सेजल अहमद और प्रिया सक्सेना, ठीक है, क्वीन ऑफ हार्ट्स ये नाम है इनका, घबराइएगा नहीं। लवली भी जुड़ चुकी हैं, अंजलि सिंह, मोहित, ठीक है, बहुत से बच्चे जुड़े हैं, सभी का नाम ले पाना यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, तो माफ़ी चाहते हैं अगर कोई नाराज़ हो रहा है तो, वैसे भी तो चलता रहता है इतना। चलिए आइए टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। कामयाब बनाइए खुद को, काबिल बनाइए बस। सबसे पहला टॉपिक है साथियों फैक्टर। ये इतने टॉपिक हैं आज के, ठीक है, ये हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं आज के टॉपिक। सबसे पहले क्या है फैक्टर। देखिए गुणनखंड और अभाज्य गुणनखंड में अंतर होता है, वो क्या क्या है ध्यान से देखिएगा। एक बात बताइए, क्लियर दिख तो रहा है ना, चमक उमक ज्यादा तो नहीं रहा है ना? देखिए समझिए, ये क्या है साथियों, गुणनखंड है, ये सिर्फ गुणनखंड है और समझना, और ये है अभाज्य गुणनखंड, अंतर देखना, यानी ये प्राइम फैक्टर है, ऊपर वाला क्या है, फैक्टर है, ठीक है, क्लियर। जैसे अगर मैंने एक नंबर ले लिया ट्वेल्व, तो इसके जो फैक्टर हो सकते हैं, पॉसिबल जितने फैक्टर हैं, आप सबको मालूम है, आप लोग पढ़े लिखे हैं, समझिएगा, नहीं समझ में आएगा मैं फिर से बताऊंगा। साथियों बारह यानी ट्वेल्व, ये जिन जिन नंबर से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा वो इसके फैक्टर कहलाएंगे, समझ रहे हो। जैसे अगर ट्वेल्व में हम वन का भाग करें तो zero आएगा शेषफल, अगर हम इसमें दो का भाग करें तब भी शेषफल zero आएगा। बोलो, इतना तो आता ना आपको। अगर हम इसको तीन से भाग करें तब भी शेषफल zero आएगा, यानी ये वन से भी कट जाएगा, टू से भी, थ्री से भी, फोर से भी, समझ में आया ना। लेकिन क्या ये फाइव से कट जाएगा? नहीं। देखो जरा समझो, अगर हम इसको फोर से भाग करते हैं तो ये फोर थ्री जा ट्वेल्व, शेषफल zero आ रहा है। लेकिन साथी मेरे अगर हम इसको फाइव से भाग करते हैं तो ये पाँच दूना दस, शेषफल zero नहीं आएगा, यानी ये पाँच से नहीं कटेगा, ये पाँच से नहीं कटेगा, है ना। तो क्या करेंगे जरा समझो। ए भाई, सिंगल बॉय और सिंगल गर्ल यहाँ पर डबल होने के लिए नहीं बुलाए हैं, हाँ, पढ़ाई कर लो, कमेंट में देख रहा हूँ, भले हमारी निगाहें इधर को है ना, लेकिन हमारा ध्यान तुम ही लोग पर है कि पढ़ रहे हो कुछ और कर रहे हो, तो सिंगल ही रहो जब तक पढ़ा रहे हैं, बाद में डबल हो जाना, अभी पढ़ लो। तो साथियों ये इन नंबर से पूरी तरह से कट जाएगा, लेकिन ये फाइव से नहीं कटेगा, फाइव से कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा, तो ये सिक्स से भी हो जाएगा, सेवन एट नाइन थ्री, हम्म, उन सबसे नहीं होगा आगे, तो टेन और ट्वेल्व यानी अब ट्वेल्व से होगा। ये क्या है, इसके फैक्टर है, समझ में आया ना? यानी बारह के ये सभी इतने फैक्टर हैं जिन्हें गुणनखंड बोलते हैं। अब आप अभाज्य गुणनखंड समझना। अभाज्य गुणनखंड साथियों, इसके अभाज्य गुणनखंड वो होते हैं जैसे दो दूना चार तीन बारह। अभाज्य गुणनखंड का मतलब कि उन लोगों को क्या करना है, मल्टीपल अगर कर दिया जाए तो ये नंबर आ जाए, ठीक है, सबका गुणा करने पर। लेकिन सिर्फ गुणनखंड ज्ञात करना है तो ऐसा नहीं किया जाता है, इनका गुणा नहीं किया जाता है। बोलो दोनों में अंतर समझ में आया कि नहीं? प्राइम फैक्टर एंड फैक्टर में डिफरेंट समझ में आया? बोलिए, आया कि नहीं? यानी फैक्टर तो ये सभी हैं लेकिन ये अभाज्य नहीं है, क्योंकि ये फोर भी एक भाज्य संख्या है, सिक्स भी एक भाज्य संख्या है, ट्वेल्व भी क्या है, एक भाज्य संख्या है, कंपोजिट नंबर है। समझ में आ रहा है ना? लेकिन अगर इसमें बात करेंगे तो ये अभाज्य संख्या है, ये भी, ये भी, ये भी सभी क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं। मनीषा समझ में आ रहा है? कोमल, वंदना सिंह, कविता दुबे, कृष्णा सिंह, कुछ समझ में आया? थोड़ा बहुत बुझाया, बुद्धि में घुसा कि नहीं? अभी सब आएगा, थोड़ा धैर्य बना के रखिए, पानी वानी रखे रहिए, बीच बीच में उड़लते जाइए। हाँ भाई, ये सिंगल बॉय को हटाओ यहाँ से, ये सब लोग को डिस्टर्ब कर रहा है। आप लोग क्या कर रहे हैं? सिंगल बॉय को हटाओ, ये डबल होने वाला है अब जल्दी ही, इसको जल्दी हटाओ यहाँ से, चलो। और जो सिंगल गर्ल हैं वो भी यहाँ से निकल लें, ठीक है। जिनको पढ़ना है सिर्फ वही पढ़ें बस। देखिए एक में थोड़ा कम समझ में आया होगा, दूसरा देखिए, जैसे अगर मैंने थर्टी सिक्स ले लिया तो ये किन किन नंबर से कंप्लीटली डिवाइड होगा बताइए, बोलिए। अगर मैंने थर्टी सिक्स लिया तो थर्टी सिक्स का भाग किन किन संख्याओं से पूरी तरह से चला जाएगा बोलिए। वो कौन कौन से नंबर हैं जिनसे इनको हम पूरी तरह से भाग कर सकते हैं? भाई सिंपल सा बात है, पहला नंबर तो वन, वन ना एक ऐसा इंसान है जो हर किसी की शादी में डांस करने जाता है बिना बुलाए, ये हर किसी में रहता है शामिल, समझ रहे हो ना? तो पहला नंबर तो वन, फिर टू, दो का विभाज्यता नियम पढ़ाया हूं, तीन का भी विभाज्यता नियम पढ़ाया हूं, इसलिए मैंने सबसे पहले क्या बताया था आपको, डिविजिबिलिटी रूल बताया था ना। तो ये दो से भी पूरी तरह कट जाएगा, तीन से भी पूरी तरह कट जाएगा। कटने का मतलब ये है, यहाँ देखो, कटना मरना नहीं बोल रहा हूं, ये मैथ की भाषा में कटना नहीं बोलते हैं, कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, पूर्णतः विभाज्य हो जाएगा, ये मैथ की भाषा है। कट जाएगा, चला जाएगा, चला आएगा, वो अलग बात है, वो हम लोग बनाए हैं। ये तीन एक कम तीन घटाए zero आया, ऊपर से सिक्स ले लिया तो थ्री टू जा सिक्स, ये zero आया। समझ में आया ना? हाँ आया समझ में? कुछ आया थोड़ा बहुत? जितने भी हमारे नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी बिल्कुल फ्री है, ठीक है। और कुछ ऐसे साथी होंगे जो कमेंट नहीं कर पा रहे होंगे क्योंकि उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वो कमेंट नहीं कर पा रहे होंगे, छटपटा रहे होंगे, तो वो कर लें। हाँ आगे आओ। ये फोर से भी कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, फाइव से तो नहीं होगा, सिक्स से हो जाएगा। हाँ क्या ये सेवन से भी पूरी तरह से विभाज्य है? बताइए, है कि नहीं? नहीं है। सेवन से कभी भी ये पूरी तरह से डिवाइड नहीं होगा। एट नाइन नाइन से है, बाकी ये थर्टी सिक्स अठारह से भी पूरी तरह से विभाज्य है। किससे है? एटीन से है, और ये थर्टी सिक्स से भी है। सबको समझ में आया? पंकज जी समझ में आया? मनीषा आया समझ में? ये क्या था? ये थर्टी सिक्स का गुणनखंड था, सिर्फ फैक्टर था। क्या था भैया ये? ये सिर्फ और सिर्फ फैक्टर था, ये अभाज्य गुणनखंड नहीं था, ये ओनली फैक्टर था, ओनली फैक्टर। आगे बढ़े, अब इनके हम बात करते हैं अभाज्य गुणनखंड की, यानी प्राइम फैक्टर की बात करते हैं। तो प्राइम फैक्टर में वही संख्याएं शामिल होंगी जो क्या है, अभाज्य हैं। कोई भी भाज्य संख्या इसमें नहीं रहेगी, चाहे बत्ती लेके ढूंढ लेना, सभी अभाज्य संख्याएं ही रहेंगी। लेकिन क्या इसमें भी सभी अभाज्य हैं? क्या इस लाइन में सभी अभाज्य संख्याएं हैं? बोलिए यस या नो। नहीं है। वन टू और थ्री को छोड़ दिया जाए तो ये सभी क्या हैं? ये सभी भाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य नहीं है, सिंगल नहीं है, सब डबल डबल हैं। समझ रहे हो ना? तो थर्टी सिक्स को क्या करेंगे बाबू, क्या करेंगे भैया, क्या करेंगे राजा, जरा देखो। इसके अभाज्य गुणनखंड में दो होगा, फिर दो दूना चार, आप कहोगे कैसे जान गए, अनुभव होता धीरे धीरे। चलो दो से भाग करोगे, पहली बार अठारह आएगा, फिर दोबारा करोगे नौ आएगा, दो दूना चार, और फिर तिहाई बारह, और बारह तिहाई छत्तीस।
देखिए अंतर समझ लीजिए, मोटा मोटा मैं इसको खत्म कर रहा हूं, ज्यादा झिलवाऊंगा नहीं आप लोगों को। अभाज्य गुणनखंड में साथियों जितने भी नंबर होते हैं सभी क्या होते हैं, अभाज्य होते हैं। ये ये दोबारा फिर भी किसी संख्या से कटने की नीयत में नहीं होते हैं, ये पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड होते हैं, लपड़ झपड़ वाला काम नहीं करते ये, लेकिन ये रहते हैं उसमें, समझ रहे हो। ये भी भाज्य है, ये भी भाज्य है, सभी भाज्य हैं, लेकिन ये क्या है, अभाज्य है। इनमें खासियत होती है, इनका मल्टीपल करने के बाद में वो नंबर प्राप्त होता है, समझ रहे हो ना। जैसे होता है ना, इंसान जब बुढ़ा हो जाता है तो वो सिर्फ राम राम करता है, और आप लोगों जैसे होता तो क्या करता है, कभी कभी राम राम कर लेता है बस, बाकी तो कुछ और काम करता है। लिख लीजिए इसको, आगे बढ़ते हैं। तो आप लोग मुझे बताइए, एक चीज बताइए, छोटा सा है भैया हो आप लोग सभी ईमानदारी से ये बताओ कि 48 के कितने फैक्टर हो सकते हैं, 48 के कितने फैक्टर हो सकते हैं, बोलिए जल्दी से। 48 के कितने फैक्टर हो सकते हैं, ईमानदारी से बताइए। देखिए जो साथी कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बाबू, फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप भी कमेंट कर पाएं, क्योंकि ओनली सब्सक्राइबर मोड है यहाँ पर ना, ठीक है, समझ रहे हो ना आप लोग। चलो ठीक है, तो 48 के कितने फैक्टर हो सकते हैं आप लोग मुझे बताना, और मैं इसको टॉपिक को खत्म करता हूं, आगे बढ़ता हूं। एक चीज फिर चलते चलते मैं आपको बता दूं साथियों, अभाज्य गुणनखंड या फिर इसे क्या बोले, फैक्टर इंग्लिश में, इसका दूसरा नाम अपवर्तक भी है या विभाजक भी है, ठीक है। यानी अगर कहा जाए कि 48 का अपवर्तक बताओ तब भी आप 4 बता सकते हो, 48 का विभाजक भी 4 है, 48 का अभाज्य गुणनखंड नहीं, सिर्फ गुणनखंड कह सकते हो, अभाज्य गुणनखंड नहीं, ठीक है। आ, अब दूसरा है गुणज या अपवर्त। ये गुणज क्या है भाई, ये कौन से जानवर का नाम है, गुणज या अपवर्त। समझो इसमें मैं कुछ चीजें आपके लिए लाया था अलग से। गुणज या अपवर्त, यदि संख्या ए संख्या बी को पूर्णतः विभक्त करे तो बी तो क्या होता है, तो ए को बी का गुणनखंड कहते हैं। इस दशा में बी को ए का गुणज कहते हैं। अभी आपको थोड़ा कम समझ में आएगा, समझिए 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 समझिए। जैसे अगर मान लेते हैं मैंने नंबर ले लिया यहां पर, फिर से ट्वेल्व ही ले लेते हैं, ट्वेल्व, हम्म, तो दो ऐसी गिनती जिनका गुणा करके इसको प्राप्त किया जा सके वो क्या होगी, गुणज होगा।
समझ में आ रहा कि नहीं? दो ऐसी गिनती जिनको मल्टीपल करके इस संख्या को लाया जा सके, उन्हें क्या बोलते हैं? गुणज बोलते हैं। जैसे अगर मान लेते हैं कि हमने चार और तीन, ये क्या है भाई? चार तीन बारह, इसका क्या है? गुणज है। समझ रहे हो ना? अगर मैंने इसको थ्री इंटू फोर लिखा तो ये भी क्या है? इसका गुणज है। ट्वेल्व इंटू वन लिखा तो ये भी एक गुणज है। वन इंटू ट्वेल्व लिखा, ये भी क्या है? इसका गुणज है। सबको समझ में आ रहा कि नहीं? प्रदीप कुमार ने सबसे पहले बताया, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। यदि संख्या ए को बी पूर्णतः विभक्त कर दे, ए को अगर बी विभक्त कर दे तो ए को बी का गुणनखंड बोलते हैं। हम्म, सही है ये। ये कहानी तो मेरे समझ में नहीं आ रही, खुद ही जो लिखा है, पता नहीं कौन इसको लिखा टाइप किया। श्वेता ठाकुर, हैप्पी मुस्तक, ये सभी क्या है? मल्टीपल हैं। ठीक है, मल्टीपल आप सभी जानते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, इसको अपवर्त भी बोलते हैं या गुणनखंड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अपवर्त या गुणनखंड भी बोलते हैं। राहुल व्यास को हटाओ भाई यहाँ से, ये बहुत डिस्टर्ब करके रखा है। सभी समझ गए कि नहीं? यानी ऐसी संख्याएं जिनको मल्टीपल करने के बाद, जिनको मल्टीपल करने के बाद वो मेन नंबर प्राप्त हो जाए। जैसे मैंने बारह लिखा था ना, तो चार और तीन का गुणा करने पर बारह आ रहा था, तो चार और तीन क्या था? इसका गुणज था। ठीक है, भिन्नों का एलसीएम, आप लोगों ने एलसीएम एचसीएफ पढ़ा है ना? अच्छा ठीक है, तो भिन्नों का एलसीएम तो हम बाद में करेंगे, पहले कुछ बड़े बड़े नंबर का एलसीएम एचसीएफ कर लेते हैं। ठीक है, चलिए ईमानदारी से बताइए, चौदह सौ पचासी और तिरालीस छप्पन का एचसीएफ बताइए। लेकिन मैं अभी एचसीएफ शायद बताया नहीं हूं ना, बताया था लेकिन बहुत कम, डिटेल में नहीं बताया था। ठीक है साथियों, फिर लिखिए एक छोटा सा सवाल, सोलह चौबीस छत्तीस चौवन, सोलह चौबीस छत्तीस चौवन, इसका एलसीएम बताइए। बताइए सभी जितने भी साथी हैं फटाफट एलसीएम बताएं, नहीं तो मैं बता रहा हूं तुरंत। आ, बस थोड़ा सा रुकना कुछ सेकंड के लिए, टेंशन नहीं लेना, मैं बता रहा हूँ, डिटेल में बताऊंगा, बिल्कुल अच्छे से बताऊंगा, सब समझ में आएगा। चलें आगे।
साथियों देखिए, एलसीएम निकालने का मैंने आपको दो मेथड बताया था। इसमें अगर कोई मुझे जल्दी से बता दे तो मैं जान जाऊं कि आप लोग बहुत ईमानदार हैं। चलिए, ईमानदार शब्द भी आजकल गलत हो गया है। तो इनको हम साथियों क्या करेंगे, गुणनखंड विधि से करें कि भाग विधि से? आओ भाग विधि से कर लेते हैं। भाग विधि में सब एक साथ आ जाते हैं। ये 16, 24, 36 और 54। मैंने पूछा है एलसीएम, कोई नहीं बताया अभी तक। चलो मैं कर देता हूं। देखिए साथियों, इनको सबसे पहले ऐसे ही लिखते हैं, ऐसे हराई फंदा करके। फिर एक ऐसा नंबर लेते हैं जिससे ये दोनों कट जाए पूरी तरह से, कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। ठीक है, मतलब लगभग अगर सभी कट जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो वो नंबर होगी दो, दो से भाग करेंगे सोलह को, वन सिक्स सिक्सटीन को। अच्छा दिख रहा है कि नहीं अच्छे से? भाई दिख तो रहा है ना सबको, कम तो नहीं दिख रहा है ना कि गड़बड़ हो रहा है? बताना अगर कुछ गड़बड़ होगा तो। जब दो से सोलह को भाग करेंगे साथियों तो आठ आएगा, दो से चौबीस में भाग करेंगे तो बारह आएगा, ये आप सबको पता है। दो से छत्तीस में करेंगे अठारह आएगा, दो का भाग चौवन में करेंगे सत्ताईस आएगा। ये कैसे आता है देख लीजिए। अगर मैंने दो का भाग करा है चौबीस में तो ये दो एक कम दो, घटाने पर जीरो आया, ऊपर से चार उतार लेते हैं और दो दूना चार घटाते हैं जीरो आया। तो जो ऊपर आता है ना वो भागफल होता है, वही माना जाता है। अ, सबसे पहला जवाब शोभा कुमारी का आया है, बहुत अच्छे शोभा, वेरी गुड। और ये सब तो केवल तमाशा देख रहे हैं। 432 आ रहा, सही है, 432 आ रहा है, ठीक है। देखिए आप लोग ये मान के चलिए कि मैथमेटिक्स बहुत आसान है, गणित बहुत आसान है, बस मान के चलिए, सोच के चलिए हाँ बहुत आसान है, ठीक है। अब क्या करेंगे, किससे काटेंगे भाई? अभी अधिकतर नंबर दो से कंप्लीटली डिवाइड हैं, तो दो से फिर से इन्हें हम भाग करेंगे। तो दो से आठ में भाग करेंगे तो चार आएगा, दो का भाग साथियों बारह में करेंगे तो छः आएगा, दो का भाग अठारह में करेंगे नौ आएगा, दो का भाग सत्ताईस में करेंगे तो सत्ताईस कटेगा नहीं अगर, तो उसको वैसे लिख लिया जाता है, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं की जाती है, ठीक है, समझ गए ना।
अब क्या करेंगे, फिर से ऐसे ऐसे डिवाइड करते जाएंगे। अब मैं ज़्यादा देर नहीं लगाऊंगा, फट से पूरा कर दे रहा हूँ, कर लीजिए। चलिए, दो दूना चार, दो तिहाई छः, ये नौ। अगर नहीं कट रही गिनती कंप्लीटली तो उसमें कुछ नहीं करते हैं, उसको वैसे लिख दिया जाता है। सत्ताईस भी नहीं कटेगा। अभी ये दो है, एक, तीन भी नहीं कटेगा, नौ भी नहीं कटेगा, सत्ताईस भी नहीं कटेगा। तीन एक कम तीन, यही वन तो वन ही उतर जाएगा, ठीक है। अब थ्री का भाग जब थ्री में करेंगे साथियों तो वन आएगा, थ्री का भाग नाइन में करेंगे तो थ्री आएगा, थ्री का भाग अगर ट्वेंटी सेवन में करेंगे तो नाइन आएगा, तीन नौ सत्ताईस, ठीक है। फिर क्या करेंगे, अभी ये तीन से डिवाइड होगा, वन आ गया जहां वहां तो काम खत्म है। थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, नीचे तक दिख तो रहा है ना, ठीक है। अभी एक बार और कटेगा क्योंकि सब वन आ जाना चाहिए नीचे। ये अब ये जो आया इन सब का मल्टीपल कर लेते हैं, ये आंसर होता है, ठीक है साथियों। इन्हीं का क्या करते हैं, गुणा कर लेते हैं, ये आंसर होता है। यहाँ दिख रहा है ना, अब हम यहाँ लिख देंगे एलसीएम ऑफ, अबे कहाँ से बेवकूफ़ है ये, बार बार कर रहा है। आज मेरे पास ये फ़ोन रखा है। हेलो,
हाँ सर, मैं ये कह रहा था, मैंने यूट्यूब पर आपकी वीडियो देखी थी, तो मतलब कोर्स खरीदना है मुझे।
बहुत अच्छा है, लेकिन आप कल दिन में कॉल करिए, ठीक है?
ठीक है सर।
हाँ दिन में कॉल करिए। चलिए आप क्या करेंगे, एलसीएम ऑफ फोर जो जो था नंबर उन नंबर को लिख देंगे हम लोग, या फिर डायरेक्ट एलसीएम लिख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है साथियों, बहुत कम जगह है, तो आप डायरेक्ट एलसीएम लिख सकते हैं। देखिए कितना बार है ये, चार बार है ना, और तीन कितनी बार है, तीन बार है। तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस का चौबीस में गुणा कर लेंगे तो चार सौ बत्तीस आएगा, ठीक है। कितना आएगा, चार सौ बत्तीस। लिख लीजिए, बस हो गया। कोई किसी को समस्या तो बता दीजिए। देखिए ये एलसीएम था जिसे लीस्ट कॉमन मल्टीपल बोलते हैं, मैंने कल भी बताया था, आज मैं एक क्वेश्चन और करवा दिया, थोड़ा बड़ा था, तो ऐसे ही करते हैं बेसिक में, ठीक है। समझ में आया ना भाई। ये नेहा कुमारी नाम से जो कमेंट आ रहा है ना, इनका परमानेंटली ब्लॉक कर दीजिए। ये नेहा के पापा हैं, नेहा नहीं। इनके कमेंट अगर आप देखोगे ना तो आप बेहोश हो जाओगे। समझ गए ना, आगे बढ़ें।
अब देखिए इसमें एलसीएम तो मैं आपको पढ़ा ही दिया था। बड़े बड़े जो नंबर हैं उनके एचसीएफ भी आपको आने चाहिए। छोटे छोटे नंबर का तो आपको आता है। जैसे अगर मैं एचसीएफ की बात करूं, वैसे तो कल मैं एलसीएम बता दिया था, आज मुझे एचसीएफ आपको बताना चाहिए डिटेल में। जैसे ये ले लीजिए नंबर 16 और 28, इनका अगर हम एचसीएफ बोलें तो क्या होगा? ये टॉपिक आप लोग याद रखना, बाद में बताना, मैं बता दूंगा, ठीक है। चलिए साथियों, ये आर एस अग्रवाल पर आधारित आपकी जो आर एस अग्रवाल की बुक है उस पर बिल्कुल बेस्ड एकदम zero level se math की क्लास है। जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है ये विशेष रूप से उनके लिए है, क्योंकि यहाँ से आप सीख सकते हैं बेहतरीन तरीके से। आइए सबसे पहले क्या करेंगे, हम गुणनखंड विधि से करेंगे। तो इन सबके फैक्टर करेंगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, ये दो दूना चार और सते अट्ठाईस, ये क्या हो गए, फैक्टर हो गए। एचसीएफ बहुत आसान है इस तरीके से, जो दोनों में कॉमन है उनको लिख दिया जाता है, दोनों में कॉमन जोड़ा बना लीजिए एक, ये दो, क्यों भाई ठीक है, एक दो और भी कॉमन है तो एक दो और निकाल लीजिए। क्या इसमें और कोई नंबर कॉमन है? क्या कोई और नंबर कॉमन है बोलिए? नहीं ना। तो साथियों क्या करेंगे, इनका मल्टीपल कर लेंगे बाबू, गुणा कर लेंगे भैया, तो ये आ गया फोर, ये फोर क्या हो गया, आंसर आ गया। समझ में आया ना? जितेंद्र आया समझ में? आ, फरमन साहा, प्रिया कुमारी, पंकज कुमार, शोभा, जितेंद्र, प्रिया सक्सेना, मोहित, अनुपम, हिमांशु, मनीषा त्यागी, दिनेश चतुर्वेदी, सभी बोलिए यस यस यस। जिनको समझ में आ गया यस, जिनको नहीं आया वो नो। ईमानदारी से बोलिएगा और हाँ चाहिएगा नहीं, जिनको नहीं आया गरियाइएगा भी नहीं। अभी मैं दूसरा भी बताने वाला हूं, ठीक है। तो साथियों ये तो एक विधि थी, इसी क्वेश्चन को मैं एक और विधि से बताने चल रहा हूं, देखिए। लेकिन आप लोग उसके पहले क्लास को लाइक कर दीजिए, निवेदन है, फट से लाइक कर दीजिए, और जितने नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि बिना सब्सक्राइब किए आपका कमेंट नहीं आएगा, कमेंट नहीं कर पाओगे आप। फ्री सब्सक्राइब करना, कोई पैसा नहीं लग रहा है। चलो अब भाग विधि से इधर साइड में देखो, इसी को भाग विधि से करते हैं। साथियों क्वेश्चन था 16 और 28 ना, माइक्रोफोन की बैटरी लो हो गई है, ठीक है, थोड़ा सा अगर चेंज करूंगा तो भागना नहीं। इसमें क्या करते हैं साथियों, जो बड़ी गिनती है उसको छोटी गिनती से भाग करते हैं, ठीक है। तो 16 का इसमें भाग करेंगे तो 16 वन जा 16। अगर आपको पहाड़ा वहाड़ा नहीं आता तो याद कर लीजिएगा, क्लास के बाद में कमेंट करिएगा तो मैं आपको टेबल का ट्रिक भी दे दूंगा, ठीक है। तो 16 एक कम 16, ये घटाएंगे 2 1 यानी 12 आया। देखिए समझिए, मैं उस दिन बताया था, जैसे हम लोग हैं ना, हम लोग के मम्मी पापा हैं, तो हम लोग उनके क्या हैं, मतलब बच्चे हैं, है ना। फिर क्या होगा, इसमें से कुछ लोग की हो गई होगी, नहीं जिनकी नहीं हुई उनकी भी जल्दी हो जाएगी, शादी ब्याह हो जाएगा तो उनके भी चिल्लू मिल्लू आ जाएंगे, दो चार नए प्रोडक्ट, है ना। तो आप लोग क्या बन जाएंगे, उनके मम्मी पापा बन जाएंगे, समझ रहे हैं ना, वो लोग बच्चे हो जाएंगे। और फिर उनकी शादी होगी तो क्या होगा, अगले जन्म के लिए वो क्या हो जाएंगे, वो पापा बन जाएंगे जो आज बच्चे बने हैं। तो वैसे इसमें होता है, वैसे इसमें होता है, ठीक। ये क्या है, भाजक है, ये भाज्य है, ठीक है। 16 क्या है, भाजक है, ये भाज्य है और ये शेषफल है। लेकिन अब इसका काम यही खत्म हो गया जनरेशन, अब नेक्स्ट जनरेशन, ठीक है, समझिए। अब जो 12 है ना, ये क्या बन जाएगा, भाजक, ये भाजक बन गया, अब ये भाज्य बन जाएगा, समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, ये भाजक, ये भाज्य, अभी तक ये शेषफल था, लेकिन अब क्या बन गया, भाज्य बन गया। अब इसको भाग करेंगे तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, इनको घटाएंगे तो क्या आएगा, 4। अब ये क्या बन गए, ये इसमें पापा बन गए, समझ रहे हो कि नहीं? जैसे मैंने बताया था, इसको भूलना नहीं। अब इससे भाग करेंगे किसको, इसको करेंगे 12 को, और चार तिहाई बारह। जिस संख्या से भाग देने पर लास्ट में 0 शेषफल आएगा वही एच सी एफ कहलाएगा, ठीक है। तो एच सी एफ क्या होगा, 4। जैसे देखते नहीं हो जब मैच वगैरह होता है, जो लोग क्रिकेट खेलते हैं बहुत अच्छे से जानते होंगे, उसमें क्या होता है, जो फाइनल में पहुंचता है, मुझे जहां तक लगता है, मैं ज़्यादा क्रिकेट का शौकीन तो हूँ नहीं, लेकिन उसी को माना जाता है कि जीता है ना, समझ रहे हो। जैसे दौड़ वगैरह होती है, या फिर ये सब छोड़ो, परीक्षाएं देखो कंपटीशन में।
हाँ तो मैं ये बोल रहा था कि कोई ऐसी परीक्षा जिसमें एक से अधिक लेवल होते हैं तो जो सारे परीक्षाओं में पास होता है वही मा, पास माना जाता है ना। तो वैसे इसमें भी होता है साथियों, वैसे इसमें भी होता है, डिवाइड हर किसी से हो रहा है, लेकिन जिससे zero शेषफल आएगा वही क्या होगा, वही एचसीएफ होता है। बस समझ गए, ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, ये हो गया, ठीक है। आवाज आने लगी है, बोल दीजिए हाँ यस, आ रहा है ना पंकज, ठीक है चलो। तो साथियों ये तो हो गया दो गिनती वाला। इसी तरह से आप तीन गिनती का भी एचसीएफ कर सकते हैं, चार का भी कर सकते हैं, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं अभी तो सिर्फ basic वाला ही सीख रहे हैं। अभी ज़्यादा इसमें लेवल बढ़ा देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा आप लोगों का लेवल, इसलिए हम बिल्कुल basic ही बताएंगे। हाँ ठीक है। चौदह सौ पचासी और तिरालीस छप्पन, इसको बताओ, इसका एचसीएफ बताइए। कहते हैं बहुत छोटा छोटा देते हैं ना। चलो शिवचरण जी बताइए, लक्ष्मण बघेल बोलिए, इनका एचसीएफ बताइए कितना आएगा। देखिए साथियों दोनों विधि आप ट्राई कर सकते हो, एक भाग विधि कर सकते हो, एक गुणनखंड विधि कर सकते हो, दोनों विधि से आप ट्राई कर सकते हो। कुछ लोगों का शिकायत होती, मैं बहुत धीरे धीरे पढ़ाता हूँ ना, मुझे पता है उनको क्या दर्द है, वास्तव में उनको ये तकलीफ है ही नहीं, इसलिए उन्हें धीरे धीरे लग रहा है। बाकी जिनको वास्तव में मैथ नहीं आती ना, उन्हें इतना धीरे धीरे भी बड़ा तेज लगता है। इसमें जो छोटी गिनती है उसको क्या करेंगे, बड़ी वाली से भाग करेंगे। हाँ बड़ी वाली से क्या करेंगे, भाग करेंगे। तो चौदह सौ पचासी छोटा है और तिरालीस छप्पन बड़ा है ना, तो क्या करेंगे, चौदह सौ पचासी से भाग कर देंगे तिरालीस छप्पन को। ये कितनी बार जाएगा भैया, पहली बार दो बार जाएगा ना, कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा। तो दो पंचे दस, हासिल आया एक, दो अठे सोलह, एक सत्रह। आप गुणा कर लीजिए फटाफट, मल्टीपल करना आपको आता है, उनतीस सत्तर आएगा। घटा लीजिए, घटा लीजिए, छः में से zero गया zero, पंद्रह में से सात गया आठ, बारह, बारह में से नौ गया, कितना आएगा, नौ तीन बारह ना, तीन। क्यों भाई सही है कि नहीं?
ये छः में से zero गया तो छः आएगा, सॉरी तेरह सौ छप्पन आएगा ना, तेरह सौ छियासी। अब कितनी बार जाएगा? अब जैसे मैंने अभी बताया था, अब ये बन जाएगा भाजक, ये क्या बन जाएगा? ये भाजक बन जाएगा। और फिर ये क्या बन जाएगा? इसको आपकी दूसरे तरह लिख दिया हूं, ये भाज्य हो जाएगा। साथ ही मेरे जब इसमें अब भाग ले जाओगे तो वन टाइम जाएगा। कितनी बार जाएगा? एक बार जाएगा। क्या नहीं समझ में आया? क्या नहीं समझ में आया वंदना सिंह? हाँ हाँ, ये अच्छा ट्रिक बता रहे हो। कह रहे हैं कि जिसके में आवाज़ नहीं आ रही मोबाइल को दीवार में मार दो, पड़ाक दे, आवाज़ निकल जाएगी। हम्म सही है, चलो ट्राई कर लो, लेकिन क्लास पढ़ लो तब। इनको घटा लीजिए आपस में, पंद्रह में से छः गया नौ, सत्रह में से आठ गया नौ, हाँ नौ आठ सत्रह ना, नाइन्टी नाइन आएगा मुझे लगता है। अब ये क्या हो जाएगा? भाजक बन जाएगा, ये आपका भाज्य हो जाएगा। फिर इसको भाग दे लीजिए, चार बार जाएगा लगभग मुझे लगता है, करके देख लीजिए, चौदह बारह से तो जाएगा। हम्म पहले वन टाइम ले जाइए, कितना जाएगा? नाइन्टी। भाग दे के देखिए कितनी बार जाएगा। अगर आप चौदह बार ले जाते हैं तो एक बार में कट जाएगा मुझे लगता है, करके देखिए फिलहाल कितना जाएगा। ठीक है, नाइन्टी नाइन। आप इसमें भाग करिए, कर लीजिए, एक बार कर लीजिए कि एक ही बार में ले जाऊं पूरा पूरा। चलो नियम से ही ले जाते हैं, तो ये नाइन्टी नाइन आ जाएगा। घटा लीजिए आपस में, सोलह में से नौ गया सात, सत्रह, सत्रह में से नौ गया आठ ना। साथियों अगर इसे आप देखिए तो कितना जा रहा है ये, फिर वही आ जा रहा है ना लगभग में भाई। लेकिन वन टाइम क्यों ले जाओगे आप, इतना बड़ा है तो ये डायरेक्ट आप चौदह बार ले जाओ, सीधा सीधा फोर्टीन बार ले जाओ, ऐसे तो फिर ये लंबा हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा, आप लोग कहोगे ना। डायरेक्ट आप फोर्टीन बार ले जाओ, फोर्टीन बार ले जाओ, आंसर आ जाएगा। फालतू इसको पांच बार हम काय करेंगे। ये एच सी एफ आ गया कितना, नाइन्टी नाइन। समझ में आया ना? तो ऐसे करते हैं।
जितेंद्र, ठीक है ठीक है ठीक है, सिद्धार्थ, लक्ष्मण। देखिए साथियों, जिनको मैथ नहीं आती, हम ये क्लास उनके लिए चलाते हैं, तो इसलिए धीरे धीरे पढ़ाना मजबूरी है। और ईमानदारी से अगर एक एक पॉइंट नहीं बताएंगे तो उनको कौन बताएगा, उनकी दर्द और तकलीफ सुनेगा कौन आखिर। हाँ, इसलिए अगर आप कम समय में जल्दी से जल्दी मैथ पढ़ना चाहते हैं और डाउट वगैरह हमसे डायरेक्ट पूछना चाहते हैं व्हाट्सअप नंबर पे, तो आप PVRstudy application download करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, PVRstudy app में आपको पूरा फुल कोर्स मिल जाएगा, आप वन मंथ के अंदर पूरा मैथ सीख सकते हैं, वन मंथ में, लेकिन पढ़ना पड़ेगा ईमानदारी से। ठीक है, चाहे तो जाके ट्राई कर सकते हैं। अब भिन्नों का lcm भी बताना है आप लोगों को। चलिए थोड़ा और भी कुछ कर लेते हैं इसमें। 216, 288 और 720 क्वेश्चन लिखिए, 216, 288 और 720, इनका एचसीएफ बताइए। पूजा राजपूत, क्या इसमें बताएं अब, जिनको ना समझ में आया भाई देखो वीडियो को फिर से देख लेना, ये वीडियो कहीं जाएगा नहीं, वीडियो चैनल पर रहेगा, आप दोबारा से देख लीजिएगा। लेकिन शर्त यह है कि आप सभी साथी वीडियो को ऑनलाइन देखेंगे, कोई वीडियो को डाउनलोड नहीं करेगा। अगर आप लोग डाउनलोड करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा नुकसान का सौदा होगा और फिर अच्छा नहीं होगा, क्लास आपको आगे नहीं मिल पाएगी। हाँ, इसलिए ऑनलाइन देखिएगा, जब भी देखिएगा, चाहे जब देखिए। अब इसका बताइए, इन नंबर का आप लोग एचसीएफ बताइए फट से। ये 720 है लास्ट में, लास्ट में 720 है। सभी कर लेंगे ना, कर लोगे ना भैया? देखो ये एकदम basic वालों के लिए है ये सब। चलो इसमें हम क्या करेंगे, इन सभी के फैक्टर कर सकते हैं अलग अलग, और एक में भी कर सकते हैं, हम्म, और फिर एचसीएफ निकाल लेंगे। करके इसको बताना मैं नहीं बताने वाला हूं। अब मैं अगले टॉपिक पे चलता हूं, भिन्नों का lcm और एचसीएफ। चार्जिंग में लगा देता हूं, एक मिनट रुकना। चलिए अब देखिए, समझिए साथियों, फ्रैक्शन का जब lcm एचसीएफ निकालते हैं हम लोग तो क्या करते हैं, एक फार्मूला लगाते हैं। फार्मूला कौन सा लगाते हैं आप जानते हो कि नहीं? हम्म, देखो जो भी चीज आपको करना है, चाहे lcm करना है या एचसीएफ करना है, अगर आपको lcm करना है तो अंश का lcm, हर का एचसीएफ। जैसे यहां समझिए, तीन बटा सात, पाँच बटा अठारह का एलसीएम बताइए, बताइए क्या होगा। सूत्र यहाँ लिखिए आप, एलसीएम इक्वल अंशों का एलसीएम और ये हरों का एचसीएफ। भाई सचिन कुमार जैसे जो काफी शुभचिंतक हैं उनको मैं पकड़ के तो लाया नहीं हूं, जाके अपना देखो ना धंधा पानी, हाँ जो करना है उसको करो, काहे परेशान हो, निवेदन है, जाओ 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 जाओ। चलो आगे बढ़े। परसेंटेज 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 पढ़ाया जा चुका है, सीरियल से ही पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए जल्दी जल्दी से कर लेते हैं फटाफट। साथियों इसमें जो अंश है इसको इंग्लिश में न्यूमरेटर बोलते हैं, ठीक है। जो इंग्लिश वाले हैं वो समझ लें क्या बोलते हैं, न्यूमरेटर बोलते हैं, हर को डेनोमिनेटर बोलते हैं, ठीक है। तो थ्री एंड फाइव का क्या होगा, थ्री और फाइव का हम लोग निकालेंगे एलसीएम, एलसीएम ही फाइंड करना है ना। और सेवन और एटीन का क्या निकालेंगे, एचसीएफ। तो एलसीएम और एचसीएफ मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं। अगर कोई दो संख्या है जो अभाज्य है, पूरी तरह से प्राइम नंबर है, तो क्या होता, उनका एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है। तो इन तीनों का मल्टीपल कर लेंगे, दोनों का, सॉरी तीन और पांच का, इसमें कोई गुणनखंड तो होगा नहीं कि इसको छोटा छोटा भाग में तोड़ोगे, तो पंद्रह आ जाएगा। और अगर एचसीएफ की बात करें तो इनमें दोनों में वन को छोड़कर कोई दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं है, वन को छोड़कर कोई और कॉमन फैक्टर नहीं है, तो यानी जो एचसीएफ है हर का वो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। कहने का मतलब पंद्रह बटा एक इसका एलसीएम हो जाएगा। समझ में आया ना, आया समझ में? चलिए आगे बढ़े, इसको लिख लीजिए फटाफट, जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट ले लिया करिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए साथियों, आगे बढ़ते हैं। चलिए हो गया डन। इसी तरह से अगर मैं कोई और नंबर देता हूं, आप ध्यान देना, अब इतना छोटा नंबर नहीं मिलेगा। चलिए ईमानदारी से बताइए, आ, तीन पांच और नौ, एक मिनट, आठ बारह सोलह, इनका बताइए, इनका एलसीएम कितना आएगा, फट से बताइए। पंकज, कविता, कशिश, सालू गुप्ता, ठीक है, कोशिश कर लीजिए आप लोग। देखिए बातें बहुत छोटी छोटी यहाँ पे होती हैं, कोई हवा हवाई वाली बात हम नहीं करते हैं। हाँ, हवाई चप्पल वालों को हम हवाई जहाज पे नहीं बैठाते हैं, हम उनको साइकिल से ही चलाते हैं। लेकिन अब इसको राजनीति में मत जोड़ना, यही देखना बस। चलो क्या करना है, इनको भी हल करना है यहाँ पे, ठीक है। हमारा मतलब जिनको नहीं आता है उनको हम उसी लेवल का बताते हैं जहां से उन्हें आना चाहिए। अभी मैं अगर डायरेक्ट इसको कर दूं, हाँ भाई इसका आंसर ये हो गया, उसका वो हो गया, तो आपको आएगा कैसे? नहीं आएगा ना। तीन, पाँच और नौ का एलसीएम, साथियों यहाँ पर कुछ समझने वाली बात है। तीन, पाँच और नौ का अगर हम लोग एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। एक्चुअली इसमें जो तीन और नौ है ये आपस में भाज्य हैं, ये सभी तीनों अगर अभाज्य होती तो गुणा कर लेते डायरेक्ट। इसमें आठ, बारह और सोलह, इसका एचसीएफ निकालेंगे, ठीक है। तो करके देखिए आप लोग, फिर बताइए मुझे। फोर्टी फाइव आएगा ना, मुझे लगता है। कितना आएगा? फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव आएगा। अब एलसीएम एचसीएफ आपको आता है, इनका तीन, पाँच और नौ का एलसीएम निकालोगे फोर्टी फाइव आएगा। साथियों इनका हर का एचसीएफ चार आएगा, फोर आएगा, टू नहीं आएगा। कितना आएगा? फोर आएगा। जो लोग टू बता रहे हैं वो गड़बड़ जा रहे हैं भाई। वो बड़ी सी बड़ी संख्या जिससे ये तीनों कट सकें वो क्या होगा? चार होगा ना, आठ दो थोड़ी होगा। ये चार से भी तो कट जाएगा ना तीनों। एचसीएफ का यही मतलब तो होता है ना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो ये आंसर है। उर्वशी गलत है, पंकज कुमार, जितेंद्र का सही है, यस के सिंह गलत है, केपी भाई ब्लॉग ठीक है, वेरी गुड। कोशिश करते रहिए बस, टेंशन मत लीजिए, जिंदगी का यही नाम है। हाँ, कोशिश करते रहिए बस, सही समय पर और सही दिशा में अगर आप कोशिश करते हैं तो बेहतर होता है। अब अगर तुम एक दीवार में जाके खोपड़ी लड़ा ढकेलना शुरू कर दो, कह दो हम कोशिश कर रहे हैं, तो वो दीवार नहीं पीछे जाएगी। ये कोशिश गलत है। ये हो गया। अब हमने जो टॉपिक लिए थे उसमें क्या-क्या बचा है, अभी इसमें एचसीएफ भी इसी तरह करना है, उसको भी बता देता हूँ। इस तरह के साथियों आप लोग एक और करके बताओ मुझे। देखिए जितना ज़्यादा आप लोग प्रश्न करेंगे ना उतना बेहतर रहेगा। मैं बार-बार बोल रहा हूँ, ये क्लास उन्हीं के लिए है जिनको मैथ में कुछ नहीं आता है, जो एकदम शून्य बटा सन्नाटा है उन्हीं के लिए है। तो अगर आप भी उसमें से आते हैं ना तो बड़ा भाग्यशाली हैं, क्योंकि ये आप ही के लिए है।
बताइए इसका, बताइए कितना आएगा। प्रिया सिंह आ रहा समझ में? ठीक है, इनका आप लोग एलसीएम कर लीजिएगा और मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। हाँ कर लीजिएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके ओके डन। तो साथियों इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसमें एचसीएफ की, तो एचसीएफ भी बिल्कुल ऐसे ही होता है, थोड़ा सा उल्टा होता है वो। मतलब एक बता ही देता हूं, आइए एक बता देता हूं भिन्नों का एचसीएफ और एलसीएम। जैसे क्वेश्चन है पंद्रह बटा सत्ताईस और नौ बटा बीस, हाँ, और आठ बटा बारह, इनका एचसीएफ बताना है। आप लोग में से कौन बताएगा? देखिए साथियों एक बात बता दूं इसको बताने के पहले, जो डेली क्लास की नोटिफिकेशन चाहते हैं, हर दिन क्लास में जुड़ना चाहते हैं और बिल्कुल फ्री, वो एक काम कर सकते हैं। ये रोहित जी लिंक दे रहे हैं आपको PVRstudy के टेलीग्राम चैनल की, आप उस पर क्लिक करके जाके आप PVRstudy को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेंगे तो हम डेली क्लास की सूचना भेजते हैं उसमें, और आप उसके माध्यम से क्लास में जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो इसको जरूर कर लीजिएगा जिससे आप देख पाएं, ठीक है। चलो इसका सूत्र होगा साथियों एचसीएफ इक्वल अंशों का एचसीएफ और हरों का एलसीएम। देखिए मैं दोनों में अंतर बता देता हूं। अगर हमें एलसीएम निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, हरों का एलसीएम करते हैं, अंशों का एचसीएफ करते हैं। लेकिन अगर एचसीएफ निकालना है तो फिर उसी तरह से उसको उल्टा करते हैं, ठीक है। ये चीज आप लोग समझ के चलना। चलो फिर कर लेते हैं, तो कर लीजिए भैया। पंद्रह नौ और आठ, इसका एचसीएफ करना है, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जरा आप ध्यान दीजिए, पंद्रह नौ और आठ, इनका एचसीएफ। साथियों इसमें भाज्य संख्याएं तो सभी हैं, लेकिन एक संख्या सम है, दोनों विषम है। तो कोई एक बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो इन तीनों को पूरी तरह से काट सके, कोई एक संख्या। इसमें बड़ा लोचा है। अगर तीन लोगे तो ये दोनों कट जाएंगे, लेकिन ये आठ नहीं कटेगा। हम्म, अगर दो लोगे तो ये कट जाएगा, लेकिन ये नहीं कटेगा। तो इसमें वन को छोड़कर बाकी कोई कॉमन फैक्टर होगा ही नहीं, यानी हम कहेंगे कि इसका जो एचसीएफ है वन होगा। एलसीएम में आते हैं, अभी लिखेंगे इनका lcm कर लीजिए सत्ताईस, बीस और बारह का। प्रदीप जी, ये आर एस अग्रवाल का बुक है, आर एस अग्रवाल, आप सर्च कर लेना, नेट पे भी मिल जाएगा। बाकी PVRstudy की बुक अभी बन रही है, बहुत जल्दी ही आप तक मिलेगी। थोड़ा सब्र बना के रखिए और अपना विश्वास बनाए रखिए। आवाज़ नहीं आ रही है, गायब हो गई। मोबाइल दीवार में लड़ाओ, आएगी। चलो तो ठीक है, इसको कर लीजिएगा, आप लोग कर लेंगे ना। मैं lcm HCF बताया हूँ, आप लोग कर लेना। अब मैं इसको नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि ये टॉपिक हो गया पुराना, इसको हटाओ, कर लेना आप लोग, ठीक है। इसका एच सी एफ वन आएगा, lcm कर लेना, lcm जहाँ तक है आप फैक्टर करना जो भी आएगा समथिंग, वैसे नहीं ध्यान आ रहा है, कर लेना। आ, और आगे, हाँ, इस पर आधारित बहुत सारे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, इस पर आधारित बहुत सारे प्रश्न भी आपसे पूछे जाते हैं। दो संख्याओं का मासा तेईस है और लासा चार सौ साठ है और उनमें से एक संख्या बानवे है, तो दूसरी संख्या क्या होगी? ध्यान देना जरा, दिल थाम के बैठना, जाना नहीं, ठीक है, जाना नहीं। चलिए क्वेश्चन सुनिए एक बार फिर से साथियों। दो संख्याओं पर आधारित प्रश्न कंपटीशन में भी आपके पूछे जाते हैं, वैसे भी अगर आप एकेडमिक में हैं तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। क्वेश्चन सुन लीजिए, कह रहा है कि दो संख्याओं का एच सी एफ ट्वेंटी थ्री है और lcm क्या है, चार सौ साठ है, उसमें से एक संख्या नाइन्टी टू है तो दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। कितना आएगा भैया? चलो बताओ। दो संख्याओं का H C F equal twenty three है और दो संख्याओं का lcm चार सौ साठ है और पहली संख्या नाइन्टी टू है, दूसरी संख्या ये पूछ रहा है। चलो बोलो कितना आएगा भाई? सालू गुप्ता को क्या टाइम आउट कर रहे हो? ये क्या कर रही थी, गड़बड़ कर रही है का? ये तो सही सही आंसर दे रही है। हम्म आशिता, बहुत अच्छी Ashita, very good very good very good. साथियों इसमें ये सूत्र होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या और बराबर इनका मासा और लासा, ठीक है, बराबर क्या होता है, LCM इंटू एचसीएफ, ये इसका फार्मूला होता है। तो पहली संख्या हमें नहीं दूसरी ज्ञात करनी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ शॉर्टकट में लिख सकते हैं दूसरी संख्या बराबर, इधर आएगा ये भाग हो जाएगा LCM इंटू एचसीएफ अपान पहली संख्या। ये हम लोग इसमें करके रख देंगे और आंसर आ जाएगा, आप लोग निकाल लेंगे, ठीक है। तेईस को 460 से गुणा कर दीजिए और भाग दे दीजिए 92 से, तो 23 को 460 से भाग दे करके वो गुणा करके 92 से भाग कर दीजिए, 115 आएगा। हल करना आपको आता है, इसमें आप इतने कमज़ोर तो हैं नहीं। किसी को कोई परेशानी तो बताइए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन ईमानदारी से देखिए साथियों, जाइएगा नहीं अभी। देखिए कुछ लोग बोर होने लगते हैं, क्यों भाई, समझाना भी जरूरी है ना। चलो इसी तरह से एक और बताओ आप लोग, एक और ध्यान दीजिएगा, जाइएगा नहीं अभी, जाइएगा नहीं, ध्यान दीजिए, अभी डीएलएड का भी क्लास है अगली। दो संख्याओं का जो एचसीएफ है वो 118 है, इनका lcm 220 है। यदि इसमें से एक संख्या 36 है तो क्या दूसरी संख्या निकालना पॉसिबल है? बताइए, क्या ऐसा संभव है कि नहीं? हम्म, अगर संभव है तो कोशिश करके बताइएगा। और मुझे लग रहा है कि अगली डीएलएड क्लास का टाइम हो रहा है, पाँच मिनट बचा है, तो मैं इस क्लास को यहीं पे एंड करूंगा। चलते चलते आप लोगों से एक निवेदन है कि साथियों, आप सभी इस क्लास को एक बार अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, अपने व्हाट्सएप स्टेटस में लगा दीजिएगा। ये आपसे विनम्र निवेदन है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका लाभ मिल सके, जो मैथ से उम्मीद छोड़ चुके हैं, जिन्होंने सोच लिया कि मुझे मैथ कभी नहीं आएगी, ज़िंदगी में मैथ के बिना कुछ भी होने वाला नहीं है, वो बिल्कुल इस गलतफहमी को निकाल दें, क्योंकि मैथ सिखाने की हम पूरी गारंटी लेते हैं हंड्रेड परसेंट। आप हमारे साथ डेली लाइव जुड़िए रात के नौ से लेकर के दस बजे के बीच में, विश्वास हो जाएगा दो तीन दिन में यार। देखो तो कभी पढ़ के, टाइम तो दो ना ईमानदारी से दिल से। नीचे नंबर चल रहा है, कोई इंक्वायरी करनी है तो। अगर आप मात्र तीस दिन में पूरा कोर्स सीखना चाहते हैं, मात्र थर्टी दिन में, तो आप PVRstudy ऐप से जाकर के basic_math का कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, पूरी गारंटी है सीख जाएंगे। लेकिन साथ में कंडीशन है, पढ़ना पड़ेगा, रोज रोज पढ़ना पड़ेगा। तीस दिन में सीखना है तो तीन घंटा रोज पढ़ना पड़ेगा। अगर आप पढ़ सकते हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा।